चेप्टर एरिया कॉस्चन नमर 75 ती पेरिम्टर आप रोंबस इस 40 सेंटिमेटर एंडी मेजर आप एंगल इस 60 देन दी एरिया ओप इट इस तो इसको सबसे पहले हम इसका नेम प्रवाइट कर देते हैं A B C D और इस रोंबस का पेरिम्टर गिवन दियागा 40 सेंटिमेटर और कोई एक अंगल 60 दिया तो सपोज हम इसको 60 दिगर लेते हैं तो इसके अपोजिट अंगल भी इक्वाल होता है रोंबस का तो यह भी 60 दिगरी हो गया और A और C का सम हो जाएगा 360 में अगर हम इन दोनों का सम माइनस कर देंगे 120 तो 240 जो हो गया वह अंगल A प्लस C का सम हो गया तो अंगल A होगा उसका हाप करेंगे तो यह 120 आएगा उसका हाप करेंगे तो यह भी 120 और डागोनल एक्वाली बैसेक्ट करता है अंगल को तो यह 120 का हाप 60 दिगरी होगा और यह भी 60 दिगरी तो ABC is equilateral triangle here given perimeter is equal to 40 cm so 4A is equal to 40 so A is equal to 10 cm and angle A plus angle C is equal to 120 degrees so BAC BCA is equal to 60 degrees so therefore triangle ABC and triangle ADC are equilateral triangle so therefore area of rhombus is equal to 2 into area of triangle ABC so is equal to 2 into root 3 by 4 into side square so cancel by 2 root 3 upon 2 into side is 10 cm so 100 so is equal to 50 root 3 cm square answer so option A is the correct answer